नमस्कार दोस्तों बात करेंगे आज एक पैनी स्टॉक के बारे में चोटे स्टॉक के बारे में और सबसे जाधा ट्रेंडिंग स्टॉक के बारे में अभी तो हाल फिलाल में कोई चर्चा हो ने रही है लेकिन जैसे ही कोई अपडेट बनता है तो यहाँ पर आपको मुमेंट देखने को मिलता है और यहाँ पर जो अपडेट है काफी बड़ा अपडेट है for the shareholder of this company चुकि बहुत सारे लोग वेट कर रहा है कि कब यह stock टेक आफ करेगा कब इसमें कोई positive news आएगी कब इसमें जैसा सोचा जा रहा है वैसे चीजें होंगी वैसे implementation होंगे और आपको पता है क्योंकि stock छोटा है तो यहाँ पर दो लोग काफी active रहते हैं दो लोग बहुत ही जादा active रहते हैं वो लोग कौन हैं एक तो operators, second अगर आप देखेंगे तो retail investor और आपको यहाँ पर कई सारी बारीकिया बताऊंगा और किन लेविल के breakout के बाद आपको momentum देखने को मिलेगा तब तक आपको wait करना है एक एक बात समझाएंगे तो वीडियो में कोही सारे key highlights पॉइंट है तो वीडियो को थोड़ा सा ध्यान से देखेगा चुकि company के fundament बहुत ही खराब है तो दोस्तों जैसा कि आपको देखने को मिला होगा कि stock में volume बहुत अप रहते हैं अगर आप देखेंगे तो हमेशा एक मन्त का आपकर view देखेंगे दो महिने का देखेंगे तीन महिने का देखेंगे तो आप हमेशा देखेंगे तो यहां पर volumes हमेशा अप रहते even 10 पैसे, 20 पैसे, 30 पैसे के लिए भी हम पर trading होती है और with huge volume होती है जैसे ही कोई particular event बनता है like result आने वाले हो या फिर कोई management की commentary आने वाली हो या फिर इस particular sector से related कोई update आने वाली हो तो यहां पर volumes के हो जाते हैं, drastic change आता है, एकदम up हो जाते हैं अब यहां पर एक update देखने को मिल लगी है तो आप देख सकते हैं किस तरीके के volume है 81 करोण, अगर आप देखेंगे किस तरीके का engagement है किस तरीके की liquidity stock को देखने को मिल लगी है और जब-जब volume बनते हैं, जब-जब कोई बड़ा update आने वाला होता है तब ही हम आपको video provide करते हैं और हम आपको video के जो, मलब कहते हैं कि ना shares के जो bad effects हैं जो limitations हैं, वो भी हम आपको बताते हैं ताकि आपको guide करने में कोई भी दिकत ना हो तो यहाँ पर देखेंगे, volumes अप हो हैं volumes अगर अप होते हैं, तो क्या देखने को मिलता है, price action तो यहाँ पर volumes तो अप हो चुके हैं और price action भी अभी आपको थोड़ा बहुत देखने को मिल चुका है लेकिन यहाँ पर जो deliverable quantity है, वो भी बहुत शानदार है यहाँ पर चुक करेंगे, तो आज का volume आपको देखने को मिल जाएगा upper band और lower band देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर देखेंगे 21% की delivery देखने को मिल लई है चेक आउट करेंगे, अगर आप 21% की delivery देखने को मिल लई है 14 करोन से भी जादा के shares यहाँ पर delivery में उठाएगे तो आप समा सकते हैं, काफी जादा engagement है यहाँ पर और इस्टिल बहुत सारे लोग इसमें selling पर भी लगे हुए है अगर आप देखेंगे 33,00,00 के आसपास के shares की selling भी लगे हुई है तो stock में काफी जादा volatility है और updates आना शुरू हो गए है तो क्या update है यह जान लेते हैं, stock का नाम जान लेते हैं तो stock का नाम आपके सामने आ चुका है, stock का नाम है idea voda phone आपको पता है idea voda phone में maximum time जब भी कोई update आता है तो यहाँ पर volume तो increase होते ही होते हैं, साथ ही साथ आपको काफी बड़ी हाँ price action देखने हो मिलता है बट स्टिल कहूंगा it is very risky क्योंकि आपको पता है stock के fundamental क्या है यह भी discuss करेंगे अभी के लिए जो खबर आईए वो देखे तोड़ा सा discuss कर लेते हैं तो यहाँ पर अगर आप चेक करेंगे, तो यहाँ पर सबसे बड़ी need क्या है idea vodafone के बारे में, सबसे बड़ी need है liquidity, cash requirement इनके पास पैसे की कमी है, fund raising, इस चीज़ की कमी देखने को मिल लिए है आप के पास कितने stock हैं, idea vodafone के वीडियो के नीचे comment करके बताइएगा तो यहाँ पर government ने एक बड़ी हाँ यहाँ पर stock के लिए, company के लिए थोड़ा सा बहतर ही कर दी है कि idea vodafone FDI प्रस्ताओं को सरकार की मंजूरी, यानि कि 15,000 यानि कि जो FDI का investment होता है उसमें government जो particular approval चाहिए था, वो यहाँ पर देखने को मिल रहा है और जिसके थुरू ऐसा माना जा रहा है कि company आने वाले time में 15,000 करोण रुपए तक जुटा सकती है ऐसा माना जा रहा है, they are in talks of fundraising with so many investors since September 2020 आपको पता है September 2020 से लगातार जब से commentary आई है, तब से बताया जा रहा है कि 15,000 करोण आएंगे या फिर something कोई भी fund raising होगी, but still अभी तक यहाँ पर कोई execution implementation नहीं देखने को मिला है they are in talks with so many investors, अगर आप देखेंगे बहुत सारे investors के साथ यह बातचीत कर रहे है वारतल आप चल लही है, लेकिन जब तक execution नहीं होता, पैसा आ नहीं जाता, तब तक आप उसको confirm ना मानी है लेकिन government की तरफ से काफी बढ़िया, अगर आप देखेंगे, तो यहाँ पर government okays up to rupees 50 के करोण FDI investment proposal from Voda phone idea, तो government ने देखीगा, okay कर दिया है, यह positive update है चुकि company अगर किसी भी तरीके से अब funding ला पाती है, तो उसे किसी तरीके के required देखने को नहीं मिलेगी लेकिन अभी भी, but no fundraising deal sealed yet, यानि कि कोई भी confirmed, एक potential investor के साथ कोई भी confirmed यहाँ पर fundraising deal confirmed नहीं होई है, तो आप देख सकते हैं किस तरीके से, तो यहाँ पर यह आधिया धुरी आपको update नहीं देखने है एक तो positive update है, but second update positive तब होगी, जब यहाँ पर fundraising की news का confirmation आ जाता है तो यह बहुत बड़ी ख़बर है, अगर आप यहाँ पर check out करेंगे, तो FDI investment proposal जो किया गया था Vodafone idea के तरफ से, तो उसको देखेंगा मंजूरी भी मिल गई है, और यहाँ पर direct investment के through अगर आप देखेंगे, यहाँ पर हो सकता है आने वाले time में आपको fundraising होते हो देखने को मिले अभी तक कोई भी नहीं होई है, जैसा कि मैंने आपको बताया, इसके अलावा अगर आप देखेंगे, when the fundraising announcement was made, the board said that the maximum capital to be raised from one source was 15,000 करोन यानि कि अगर fund किसी भी particular platform के through, किसी भी particular source के through आना चाते हैं, तो उसका जो maximum amount होगा, वो 15,000 करोन रुपय होगा और it is enough for the board of one idea, for current situation, आप समझ सकते हैं कि किस तरीके से इनका जो subscriber based loss हो रहा है और subscriber based के basis पे आर्पू भी loss हो रहा है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं, अब बात करते हैं, ये तो हो गया positive update बट still अभी देखेगा, यहाँ पर आने वाले time में जब तक confirmation नहीं आता, तब तक आपको बड़ा moment देहें देखने हो मिलेगा बट engagement शुरू हो चुका है, अगर आप यहाँ पर check out करेंगे, तो यहाँ पर सबसे पहले कर आप देखेंगे, तो यहाँ पर stock consolidation के zone में stock में कोई बड़ा momentum अभी तक नहीं आया है, चुकि maximum लोग जानते हैं कि कई बार stock देखेंगा भागता है, एक महीने पहले भी देखेंगा stock भागा था, उसके बाद अगर आप देखेंगे, डाउन फॉल आ जाता है और उपर के level पे लोग फस जाते हैं, और फिर उसमें देखेंगा weight करते हैं, फिर negative news आती है, और फिर उसके बाद क्या आता है, वो लोग loss बुक कर लेते हैं तो इसलिए कैते हैं कि बहुत सारी दिक्कते हैं, पहले तो देखेंगा stock में दिक्कते क्या हैं, एक तो इनके जो market share है, वो कम हो रहा है सेकेंड चीज़, इनके competitor और जदा aggressive हो रहे हैं, और वो research and development पे काम कर रहे हैं, 5G network आने वाला है, इनकी कैसी तरीके की तयारी है भी पता नहीं है fundraising इनको देखीगा, debt चुकाने के लिए चाहिए, debt बहुत ज़्यादा है, तो बहुत ज़्यादा इनको struggle करना है, पैसा आने के बाद भी, उसके बाद improvement करना है, फिर compete करना है जब यह सारी चीज़े execute होते हैं, तब ही stock में अच्छे momentum देखने हो मिलेंगे, तो जल्द बाजी में कोई भी फैसला मत लीजेगा, जितने लोग भी बैटे हैं, तो उनको wait करना चाहिए, कि fundraising हो जाए, तो आपके levels आपको देखने को मिल जाएंगे, और जितने लोग भी fresh buy करने की सोच रहें, तो पहले आप detail analysis कर लिजे stock के बारे में, balance sheet के बारे में, then after that you can make your mind, और वीडियो कर अच्छा लगा है, तो like, share, subscribe करना न बोलेगा, thank you so much.